जिस दिन एक्जाम का रिजल्ट आया था और मेरे मार्क्स बिलकुल अच्छे नहीं थे लोगों से जूटने का हूंगा मैं उस कक्षा में पेल हो गया रिपोर्ट कार्ड लाते हुए मैं ये सोच रहा था कि आज घर में बड़ी कुटाई होने वाली है उस दिन मेरे पिताजी ने मुझे सामने बिठाया और बड़ी शांती से कहा देखो बिटा तुम करना क्या चाह मैंने का पापा मैं स्पोर्ट में मन लगता है मैं खेल कूट करना चाहता हूं खिलाडी बनना चाहता हूं उन्होंने का ठीक है फिर उसमें ध्यान दो हम सपोर्ट करें साथ में थोड़ी पढ़ाई भी करो आप इश्वास ने करोगे खेलते खेलते मैं मार्शल आर्ट करने में लग गया, मैं मॉडलिंग में आ गया, एक्टिंग शुरू कर दी, उन्होंने हर चीज में मुझे सपोर्ट किया, अगर उस दिन मेरे पेरेंट्स ने ये ना समझाया होता कि मेरी स्ट्रेंथ किस चीज में है, तो आज मैं सोच भी नहीं सकता कि ये नैशनल अवार्ट कभी मेरे हाथ को, ये अपने लाइफ की कहानी मैं आपको एक बज़े से सुना रहा हूँ, कुछ दिन पहले अकपार में मैंने पढ़ा था कि एक IIT के स्टूडेंट्स ने फासी लगा के आत्मा अत्या कर ली, स्ट्रेस में था पढ़ाई के लिए, उस से कुछ दिन पहले मुंब लोग हर साल वर्ल्ड में अपनी जान खुद ले लेते हैं और उसमें तकरीबन डेड़ लाक लोग सिर्फ हिंदुस्तान से होते हैं, और यंग लोगों में आत्मा हत्या के सबसे बड़े कारण जो होती है, वो होती है पढ़ाई, या फिर रिलेशन्शिप का स्ट्रेस, क्य हमारी जान एक एक एक्जाम के माकशीर से सस्ती हो गई है, नहीं, ऐसा क्या पढ़ा ही कर रहे हो, इससे तो देश के लिए सरहत पे जाके जान लगा दो दाव पे, चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में, एक बार इमेजिन करो अपने माबाप की हालत, अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए, खुद कुशी कर लिए, शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा, मान लिया कि आपका स्ट्रेस बहुत बड़ा है, पर इतने हलके में मत लो अपनी लाइफ को यार, आपको पैदा करने वालों आपको जिन्दगी का सबसे बड़ा दुख दे के मत जाओ, और पेरेंट से भी यही कहूंगा, यही पूछना चाहूंगा कि कहां गया वो जमाना, जब आप लोग अपने बच्चों के साथ डिनर टेबल पे बैटके बाते किया करते थे, पूछा करते थी कि कैसा चल रहा है आपके दोस कैसे है, पढ़ाई कैसी चल रही है, आज आपका बच्चा आपको अपना स्ट्रेस कैसे बताएगा जब आप भी अपने फोन में आखे गार के बैटे हो और आपका बच्चा भी फेस्बुक पे फ्रेंड्स डून रहा है, ऐसा क्यूं होता है कि जब बच्चे को हाथ पाउं पे चोट लगती है, तो आप फट से डॉक्टर को बुला लेते हो, लेकिन अगर उसे दिमाग में स्ट्रेस हो तो हम बस एक लेक्च्चर जार देते हैं, कहते हैं बिटा नो, ठिंक पॉजिटिव बिटा, ठिंक पॉजिटिव, मेंटल हेल्थ के लिए भी डॉक आपकी सबसे कीमती चीज है, कोई स्ट्रेस आए ना, तो उसको बोल देना बहुत अच्छा है, अपने अंदर घुलना, उसको अंदर रखना, दबा के रखना बिलकुल नहीं, किसी दोस्त को बोल दो, या अपने माबाप से शेर करो, मेरे एक फ्रेंड ने उस दिन, वाटस सर्जिरी यूनिट के बार एक शेर लिखा हुआ था, मैं आपसे शेर करना चाहता हूँ, महां लिखा हुआ था कि अगर दिल खोल लेते अपने यारों के साथ, तो आज खोलना ना पढ़ता ओजारों के साथ, भाईया मुझे एक प्रामिस करो कि आज, प्लीज, आज एक प् अपना ध्यान दर, मिलते हैं हुआ, तिल देन, नेक्स ताइन, गुद्बाई, जय हुआ